पद्म श्री और पद्म भुशन सम्मान से विपुशित गोपाल दास निरज का जन्म चार जन्वरी 1925 को इंडावा उत्तर प्रदेश के पुरावली ग्राम में हुआ था हिंदी महाशा के प्रमुगीत कार और कवी निरजने कवीता के साथ साथ हिंदी सिनेमा के लिए लोक प्रियंगीत लिखे हैं जैसे की कारवा गुजर गया बस यही अपराद मैं हर बार करता हूँ ए भाई जरह देख के चलो आदी जन सामान्य की द्रिष्टी में वेमानाव प्रेम के अनन्य गायक हैं उन्होंने अपनी मर्मैस परशी, काव्यान भूती तथा सहज सरल भाशा द्वारा हिंदी कविता को आम जन तक पहुचाने में महत पूर्ण भूनिका निभाई हैं ऐसी ही उनकी एक प्रसित कविता है जीवन नहीं मरा करता है यह कविता हमें जीवन के निराशा के छड़ों में हमारे अंदर एक उम्मीद जगाती है एक आशा का सचार करती है तो चलिए पढ़ते हैं जीवन नहीं मरा करता है छुप छुप अस्रु बहाने वालों मोती व्यर्थ लुटाने वालों छुप छुप अस्रु बहाने वालों मोती व्यर्थ लुटाने वालों कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है छुप छुप अस्रु बहाने वालों मोती व्यत लुटाने वालों कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है सपना क्या है नयन सेज पर सोया हुआ आँख का पानी और तूटना है उस काजियों जागे कच्ची नीद जवानी गीली उमर बनाने वालों डूबे बिना नहाने वालों कुछ पानी के बह जाने से सावन नहीं मरा करता है कुछ सपनों के मर जाने से जिवन नहीं मरा करता है खोता कुछ भी नहीं यहां पर केवल जिल्द बदलती पोथी जैसे रात उतार चांदनी पहने सुबह दूप की धोती वस्त्र बदल कर आने वालों चाल बदल कर जाने वालों चंद खिलोनों के खोने से बचपन नहीं मरा करता है कुछ सपनों के मर जाने से जिवन नहीं मरा करता है लाखों बार गगर्या फूटी शिकन आई पनघट पर लाखों बार गगर्या फूटी शिकन आई पनघट पर लाखों बार गश्तिया डूबी चहल पहल वो ही है तटपर तम की उमर बढ़ाने वालों लाख कर पत जर कोशिश पर उपवन नहीं मरा करता है कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है लूट लिया माली ने उपवन लुटी न लेकिन गंध फूल की लूट लिया माली ने उपवन लुटी न लेकिन गंध फूल की तू फानों तक ने छेडा पर खिड की बंद नहुई धुल की नफरत गले लगाने वालों सब पर धूल उडाने वालों कुछ मुखड़ां की नाराजी से दरपण नहीं मरा करता है कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है चुप चुप अस्रु बहाने वालों मौती व्यर्थ लुटाने वालों कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है जीवन नहीं मरा करता है जीवन नहीं मरा करता है